साथकार श्टूडेंट्स, एक्जामनेशन्स खत्म हो जाने के बाद काफी रिलक्स फील करते हैं, ऐसा लगता है जैसे कि एक बहुत बड़ा बोच सा उधर गया हो, होना भी चाहिए, काफी मेहनत करने के बाद आपका एक्सपेक्टेशन्स भी अच्छे ही होंगे, और होना बीकि चाहिए आपके रिजल्ट भी अच्छे होंगे, और उसके बाद अभी इस समय आप रिलक्स फील कर रहे होंगे, बहुत अच्छा लगता होगाँ, आपको ऐसा लगता होगे जिसे कि बिलकुल फ्री है, बिलकुल फ्री है, और इसी फ्री के माहुल पर आज मेरे मन में आया कि एक ऐसे पॉइंट पर डिस्कस किया जाए क्योंकि आपको आगे लाइफ में बहुत ही यूजफूल होगा ये जिस पर आज हम लोग डिस्कस करेंगे ये पास्तम में वाकई एक करिस्माई एक जबतकानिक वर्ड है ये सब ये वर्ड हम लोग सभी इस्तमाल करते ही है इस्टुडेंट्स हो टीचर्स हो कोई भी हो आम इनसान भी इस वर्ड का इस्तमाल बड़ी चतुराई से करते हैं और ये वर्ड क्या है जिए्पाद आज हम लोग डिस्कस करेंगे ट्रिक ह मेतुमें काफी यूच किया है ऐसम मेत कृत है ट्रिक क्राइभाद क्लभाद बड़ीस्चिन क्लभ शर === क्ला दलादुमें तर हम ड्क क्लेवा साथिया क्या है? हम लोग जो यूज करते हैं चलोलोगे करीं उसमफर में देता हूँ ये sah tuきइए ग्लास है जिसको लोग इसपेश्टिक्ल्स movement रोते हैं जस्मा हूँ इसका यूज क्या है? इसका यूज है defect of vision को minimize कर देता है जैसे कि हमें दूर का कोई चीज दिखाई नहीं पड़ता है याने दीख कि कोई बस्तू असफर्ष्ट नहीं दिखती है तो हम लोग ये glass का use करते हैं तो ये जो trick है जिसका कि हम लोग इस्तमाल करते आए हैं आगे करते रहेंगे आखेर उसका क्या use है पर्थावेटिक्स को easy way में आसानी से shortcut कैसे हम बना दें ये ही तो trick है लेकिन क्या पास्तम में जिसका हम लोग इस्तमाल करते हैं क्या वो जाईज है What is the actual meaning of trick? तो trick का मतलब होता है चेतुराई से किसी काम को निकाल लेना अगर आप मैथेमेटिक्स परते हैं तो मैथेमेटिक्स को solve करने के लिए चेतुराई की क्याल सकता है मैथेमेटिक्स आपको पसंद है आप इसे solve करते हैं इसको परने में मजाता है तो फिर यहां पर चेतुराई क्या मैथेमेटिक्स आप तभी अच्छी तरह सेख सकते हैं जब आपके पास concept होगा हाब लोग मैथ उसको उसके questions को short trick से बना लेते हैं कोई-कोई question आपने देखा होगा कि वो थोड़ा लंबा चला जा परहा है और किसी trick का इस तो मालगा कर लो तो वो दो line में ही बन जा परहा है आपके करें सोचा कि इस दोनों में difference क्या है एक पेज का एक question है और उसी question को हम दो line में बना लेते हैं तो आप पसंद किसको करेंगे 90% student बलकि 95% student दो line वाली solution को ज्यादा line करेंगे करेंगे आप सहमत होंगे इस बात से काफी टीचर स्वेज से सहमत होंगे बहुत सारे लोग सहमत होंगे लिकिन मैं सहमत टोटली नहीं हूँ क्योंकि जहां पर आप ट्रिक लगाते हैं वहां पर आपका clear concept रहता ही नहीं है आप किसी question को अगर solve करते हैं तो इस तरह से solve करें कि उसको कोई भी पर ले तो वो समझ जाए इसी को बोलते हैं mathematical solution ना कि mathematical solution वो solution है कि किसी question का solution हमने बनाया और उसकी solution को सिर्फ हम ही समझ सकते हैं कोई दूसरा अगर उसकी solution को देख ले तो वो नहीं समझ पाएगा क्यों नहीं समझ पाएगा क्योंकि वहां पर आपने trick का इस्तमाल किया तो यह है trick, trick का इस्तमाल करना चाहिए कभी-कभी हम लोगों को trick का भी यूज करना चाहिए अगर totally tricks पर depend करने लग जाएं तो फिर mathematics, mathematics नहीं रह जाएगा इसलिए concept कोहिस अपनाईए अगर आपके पास concept है तो आप shortcut में भी उसको बना ही सकते हैं अगर concept ही नहीं है तो फिर trick नहीं है क्योंकि concept की बिना आप trick को धूड़े नहीं पाएंगे उविद है कि आज एक्षाम देने के बाद आप मेरी इस पीडियो को जो देखे होंगे तो थोड़ा सा और रेलेक्स फील करोगे और मेरी बात को ध्यान में रखते हुए तो आपका लाइफ दिसाइड करने वाला पल आ रहा है इसको सही तरीका से इस्तोमाल कीजिएगा तो आपका लाइफ चकाचक हो जाएगा जिसको हम लोग दुसरे बाद सावे बुनते हैं लाइफ जिंगा लाइफ हो गया